साल 2022 का आखिरी और दूसरा चंद्र ग्रहण 8 नवंबर को लगने जा रहा है। इस दिन Dev Deepawali और Kartik Purnima भी है। इस लिहाज से इस ग्रहण को खास माना जा रहा है। इस बार चंद्र ग्रहण की वजह से Dev Deepawali एक दिन पहले मना ली जाएगी और लोग स्नान और दान का काम एक दिन पहले ही कर लेंगे। 2022 का आखिरी और दूसरा चंद्र ग्रहण भारतीय समय के अनुसार 8 नवंबर को शाम करीब 5:32 से शुरू होकर शाम 7:27 तक रहेगा। भारत के कुछ हिस्सों में ये चंद्र ग्रहण दिखाई देगा, इसीलिए ग्रहण से पहले और बाद में सूतक काल मान्य रहेगा। इस दौरान कोई भी मांगलिक कार्य नहीं किए जाएंगे। भारत के अलावा कई एशियाई द्वीपों, दक्षिण पूर्वी यूरोप, ऑस्ट्रेलिया, उत्तरी और दक्षिण अमेरिका, पैसिफिक, अटलांटिक और हिंद महासागर में इस चंद्र ग्रहण को देखा जा सकता है। 8 नवंबर को लगने जा रहे चंद्र ग्रहण को कई ज्योतिषविद शुभ नहीं मान रहे हैं, क्योंकि 25 अक्टूबर को सूर्य ग्रहण होने के 15 दिन के भीतर ही ये दूसरा ग्रहण लगने जा रहा है। ज्योतिष आचार्यों के अनुसार एक पक्ष यानी कि 15 दिन के भीतर दो ग्रहण का लगना अशुभ का संकेत होता है।